विल्ला रमा रोहीम असलाम वालेकुम मैं हूँ इमाज और आप देख रहे हैं आपना यूट्यूब जैनल इमाज रहा स्टारफोर्ट सीक्रेट्स संडे स्पेशल रेस्पी जना मैं लेका आज हाजी रूआ हो संडे हो तो आप यहली रेस्पी बनाएं खाएं और ट्राय करें आज मैं आपके लिए रेस्पी लेका हूँ नेम मैं आज आपको एंड पर रेस्पी गपदा होगा जैसे कि आपने मेरा टाइटल देखा है कर लाइस द्रिक है है इसको बनाए टिक भी वांते हो ईसको उलाय एक यूजआ això valor क्वी गट कुशिस्ट्व क फटे घूर्म पर गी डेकाट तो यह दो उसको बनाए छिम्ला मिर्च यह मेरे पास ऐक पाव शिला डेकट और में डाल य। स्सक्तिक कर लिया आक बाद और मि सोटे करने का मतलब यह है कि चीजों के कलर बरकरार रहें और जो इनमें वाइटा मंजा वो बरकरार रहें जले जी अब यहां मैं डालूंगा दो चमाटर देख सकते हैं प्यारी मैंने कटिंग किया हैं आप भी सेम तो सेम ऐसे ही कटिंग कीजेगा कि कि अंडर से बीज रिमोыв कर दियां लंबाय में कट्रिया इसको भी सोटे कर देख सकते हैं ऐ GPita 1996 को आग इंजा I दो चमच के करीब और डाल गिया है यहां मेरे पास दो मीडियम साइज के प्यास कटे हुए हैं क्यूब स्वोर्म में यहां पे प्यास सोटे हो चुका है अब इसमे डालेंगे एक चमच लसन का पेस्ट एक चमच अंदरग का पेस्ट डाल देंगे इसको उस वक तर पकाएंगे जब तक इसके अंदर से अच्छी सी खुश्भू आने लग गई है अब हम इसमें खड़े मसारे डालेंगे एक बड़ी एलाइची एक दाल चिनी का टुकड़ा तीन चार लॉंग एक चोटी एलाइची पांच काली मिर्चे चापद मिक्स कर लें जब प्यास का लाइट ब्राउन सा कजर आज़ेगा फिरा मिसमें तर चिकन लगोगे यह देखे जी अच्छा से कजर आ चुका है अब यह मेरे पास है हाफ के जी चिकन है बॉनलस है कीमा किया हुआ है बूचर से ही मैंने करवाया घर में नहीं किया हुआ हुआ है इसी तरह मेरा टोक्री को साफ कर लेंगे बिश्मि इल्लाहि रह्मानु वाहिए जोवर किये बढ़ियाइस कालर चेज़ करेंगे अब कवर आपने जब कर गया तो बैर्टी स्मेल आएगी खड़ा मसाला डालने का मेरा मकसद यही था कि इसके अंदर से एक अच्छी खश्बू आया और जाई का सोगूना भढ़ जाए अब इसके अंदर से इतनी अच्छी खश्बू आरी है इस तरह आप लोग होटलों में जाई खाते है ना वैसी खश्बू जनाब आ रही है यह देखे जी चिकन अपना हलका हलका पानी छोड़ा है इसी में मर्क्यास गर जाएंगे और चिकन इसमें दो टमाटर चले जाएंगे कटे हुएं क्योग स्वाम में तरह जोड़ा शोड़ा जाएंगे इसके अदर बीज नहीं होने चाहिए इसके अदर बीज टालएं आज़िए अब इसमें जाएंगे स्पाइस, यह हमें पास ब्लैक फेपर 1 टीस्पॉन, 1 टीस्पॉन चिली फ्लैग, फेपर 1 टीस्पॉन नमक चले इसको मिक्स कर लेंगे, चले जी अब इसमें डालेंगे सबस मिर्चे कटे हुई 2 मदत, सिर्का विनीगर एक क्लमेट डालेंगे सिर्का मेन अंग्रीडियेंट है सिर्का इसकी खुश्बू को इसके फ्लेवर को चार चांद लगा देगा और इसके हजाइके को 100 गुना बढ़ा देगा जहना आप मिक्स करेंगे जो आप फाइव स्टार होटल में खाना खाते हैं वो थोड़ी सी मिहनत होती है आप थोड़ी सी मिहनत घर पे करें वैसा खाना बनेगा इंशाला बस थोड़ी सी मिहनत जरूरी है चले जी देख सकते हैं कितना अची तरीके से ओयल आ चुका है बुनाईस की डन हो चुकी है फ्लेम अब मैंने जीरो कर दी है क्योंकि अब इसमें दही जाने वाला है जब भी दही जाने वाला हो आप फ्लेम को जीरो कर दिया कि दही की गई है फ्लेम अभी मेरी जीरो है पेले मिक्स कर लेंगे अब फ्लेम मैंने देज कर दिया है मूँ में थोड़ा थोड़ा तो पानी आया होगा जिनाव चले जी अब इसकी अच्छी सी बुनाई करती है फेरा आप से मिलती है जी देख सकते हैं कितना अच्छा गी आ चुका है अब इसमें जायेगा सुका धनिया एक चमच उटा हुआ स्वारी मिक्स गरम मसाला मिक्स गरम मसाला एक चमच सुका धनिया भी इसके अंदर ही ठाक उटा हुआ चले जी अब मैं इसमें डाले जा रहा हूँ मैं इसमें डाले जा रहा हूँ अबनी सोती की हुई चीजें तो बिसमिल्लार रह्मार रहीम चले जी यह डालेंगे इसको साइट पे करेंगे इसी दुरान जिनाब चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें यह मेरा आप से गुजारिश होती है मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और गीड़ा भी होता है आप नहीं करते हैं चैनल को सब्सक्राइब जाए नहीं करते लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें हम बहुत बहुत मेहनत करते हैं आपको तो 6-7 मिनट की वीडियो मिल जाती है पर उसके पीछे दो तीन घंटे की मेहनत होती है फिर वीडियो भनती है आगे- देख सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे मिर्चो और धनिया कटा हुआ और यह में पास है अद्रक कटा हुआ डालेंगे मिक्स कर लेंगे और रैडी इस टाइम टो सर्विंग चलेजे बिसमिल्लाहिर रह्मान रहीम सर्विंग ट्रे में काल लेंगे जनाब आप आप मेरी वेजेटेबल की देख सकते हैं लुक्स वैसे ही बरकरार है सोटे करने का यही फाइदा होता है कलर भी वैसे बरकरार रहता है और चीज भी चलेज इसको गार्णिश कर लेंगे अद्रक के साथ देख सकते हैं इसकी लुक्वार कैप्सिकम विद चिकन कीमा विद अनियन यहाद की रैस्पी का नेम था जनाब यह मेरे प्यारी प्यारी व्यूवर्स के लिए बनाए खाएं जल्दी से ट्राय करें इस तरह की नहीं नहीं रैस्पी को ट्राय किया करें और बनाया करें अपने बच्चों को खलाएं, खुद खाएं, मज़ा करें, अपने हस्बंस को खाएं, सास बोड़ सब को खलाया करें, खुश रहें, हैपी रहें, यह आज की रस्पी मेरी स्पेशल स्पेशल आप लोग के लिए थी, अमीद करता हूं आपको आज की रस्पी बहुत अची हैपी के लिए वाएं, गपने हम t